Dear students, good morning all of you. आप लोग कैसे हैं? हमें उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आपको नवरात्रि एवं ईद की ढेर सारी शुभकामनाएं और हम माता शक्ति जगदम्बा महामाया से ये विनती करेंगे कि आप लोगों का आने वाला फ्यूचर अधिक ब्राइट हो तथा आप अपने जीवन में आगे बढ़ें और अपने कामयाबी तक पहुँचें और आपका जीवन बेहतर हो। तो इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है मोलों की संख्या ज्ञात करना। ये class 11 के बच्चों के लिए भी है, 9th के बच्चों के लिए भी है, 10th के बच्चों के लिए भी है, 12th के बच्चों के लिए। कहने का मतलब है ये आपका क्लास 9, 10, 11, 12 सबके लिए है और एक तरह से आप जान लो जनरल क्वेश्चन है, कंपटीशन में भी पूछा जाता है। पहला क्वेश्चन दिया है 180 ग्राम जल में जल के मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। तो देखो क्वेश्चन नंबर पहला, तो देखो हमको मोलों की संख्या निकालनी है। तो चूंकि ये सूत्र होता है मोल संख्या बराबर होता है क्या, मोल संख्या बराबर होता है दिया गया द्रव्यमान अपान मोलर द्रव्यमान या अणुभार, है ना। अगर अणु है तो अणुभार कहेंगे, अगर कोई एटम है मतलब कोई परमाणु है तो उसका मोलर द्रव्यमान होगा, ठीक है। तो दिया गया द्रव्यमान 180 ग्राम है। अब H2O का मोलों की संख्या निकालनी है तो हमें पहले H2O का अणुभार निकालना होगा, ठीक है ना। यानी कि ये H2O का अणुभार बराबर हो जाएगा, हाइड्रोजन का परमाणु भार 1 होता है तो 1 हो गया। अब H2O में कितने हाइड्रोजन के मान हम हाइड्रोजन के कितने एटम है, H2 में 2 है तो 2 का मल्टीप्लाई कर देंगे, प्लस ऑक्सीजन का, तो ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना होता है 16 होता है, तो 16 हो गया। तो ये बराबर हो जाएगा 2 का गुणा 1 में करेंगे 2 धन 16 बराबर कितना हो गया 18 ग्राम। कितना हो गया 18 ग्राम। देखो इसलिए मोल संख्या मोल संख्या बराबर, ठीक। तो दिया गया द्रव्यमान कितना है, 180 ग्राम है, हो गया 180। और मोल इसका अणुभार कितना आया, अणुभार आया 18, तो 18 हो गया, और 18 दहियन 80, ठीक, 18 दहियन 80, तो ये हो गया 10। तो मोलों की संख्या कितनी आ गई, 10, ठीक है ना। अच्छे से समझ में आ गया। देखिए यहाँ डायरेक्ट हम 4 लिख दिए, क्वेश्चन नंबर 3 है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या है, 132 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में CO2 के मोलों की संख्या ज्ञात करो। तो पहले इसका भी ऐसे ही निकलेगा, तो पहले CO2 का अणुभार निकालिए, ठीक है ना। यहाँ लिखिए CO2 का अणुभार बराबर, तो पहले हम C का भार लिखेंगे, C मतलब कार्बन, तो कार्बन का परमाणु भार कितना होता है 12, ऑक्सीजन का परमाणु भार कितना होता है 16, ऑक्सीजन के कितने एटम हैं CO2 में 2 एटम है, तो 2 का गुणा कर देंगे, ये हो गया 12 धन 16 दूनी 32, 12 को 32 में जोड़ेंगे कितना आएगा 44 ग्राम, ठीक है ना। अणुभार आ गया, यहाँ लिखो इसलिए 132 ग्राम CO2 में मोलों की संख्या, मोलों की संख्या, ठीक है ना, मोलों की संख्या बराबर क्या है, दिया गया द्रव्यमान, तो दिया गया द्रव्यमान 132 ग्राम है, तो 132 हो जाएगा, ठीक है, 132 हो गया। अच्छा देखो इसका कोई मात्रक नहीं है क्योंकि ग्राम से ग्राम कट जाता है, ठीक है ना, तो 132 हो गया, ग्राम है तो ग्राम मान लो लिख दो, कोई बात नहीं है, वैसे कट जाता है इसलिए लिखा नहीं जाता है। और अणुभार कितना आया 44, तो 44 ग्राम। देखो ग्राम से ग्राम कैंसिल हो गया, खत्म हो गया। अब देखो 132 में 44 से भाग दे दो तो 3 चौक को 12 2 1, 3 चौक को 12 1 13, तो कितना आया 132। कितनी बार गया 3 बार, तो इसको जब यहाँ से काटोगे तो कितना आएगा 3 आएगा, तो मोलों की संख्या कितना हो गया 3 मोल, कितना हो गया, ठीक है ना, मोलों की संख्या कितनी हो गई 3 हो गई। तो I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे मोलों की संख्या निकालना। इसी तरह से किसी भी दिए गए अणु या यौगिक का द्रव्यमान अगर दिया गया है, ठीक है ना, किसी विलयन में या किसी रासायनिक अपक्रिया में अगर उसका द्रव्यमान दिया गया है तो आप उसका अणुभार ज्ञात करके आसानी से उसके अणुभार, उसके मोलों की संख्या को इस तरह से आप ज्ञात कर सकते हैं। और ये तीसरा क्वेश्चन जो है ये जान लीजिए आपके लिए होमवर्क है, या इसको आप प्रैक्टिस कीजिएगा और इस तरह से और प्रश्नों पे अभ्यास कीजिएगा। हमें उम्मीद है आप इसे आसानी से लगा सकते हैं और लगा ले जाएंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो डियर फ्रेंड, आज की क्लास में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much. जय हिंद।